चीज़ें उनके लिए सबसे अच्छा काम करती हैं, जो चीज़ों के काम करने के तरीकों को सबसे अच्छा जानते हैं। उदाहरण के लिए ऐसा ले लीजिए कि आपने एक मोबाइल ले लिया और आपको मोबाइल चलाना कुछ नहीं आता है, चैट चैट करना भी नहीं आता है, फ़ोन कॉल करना नहीं आता है, आपको इंटरनेट चलाना नहीं आता है, यूट्यूब खोलना नहीं आता, तो ये मोबाइल आपके काम की नहीं है, आप इससे बेहतरीन काम नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक ऐप डेवलपर हैं, आप एक यूट्यूब क्रिएटर हैं, या फिर आप टिकटॉक के क्रिएटर हैं, कुछ भी आप विशेष रूप से मोबाइल से करते हैं, इससे पैसा कमाते हैं, अर्निंग करते हैं, आप इसके बारे में एक्सपर्ट हैं, सब कुछ जानते हैं मोबाइल के बारे में, इसके कीड़ा हैं, घुस गए मोबाइल में, तो मोबाइल आपके लिए बहुत बेहतरीन काम करेगी, है ना। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार pvrstudy में। कक्षा 9 की मैथमेटिक्स की क्लास शुरू हो चुकी है और बज चुका है शाम का आपका 6। हो सकता है ये क्लास और भी किसी भी टाइम पे आप देख रहे हो, क्योंकि क्लास का बहुत सारा टाइम होता है, बहुत सारे चैनल पे, बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे चलती है। 13.3 आज आपका एक नया अध्याय होगा, बहुत ही अच्छा है ये क्वेश्चन और बहुत ही अच्छा है ये चैप्टर, जिसमें आप पढ़ रहे हैं क्षेत्रफल, आयतन और धारिता वगैरह। क्वेश्चन कह रहा है कि जब तक अन्यथा ना कहा जाए पाई बराबर बाईस बटा सात रखिए, यानी जब तक मना ना किया जाए तब तक आप पाई का मान बाईस बटा सात रखिए। चलिए क्वेश्चन में कह रहा है कि एक शंकु के आधार का व्यास दिया है 10.5 सेंटीमीटर और इसमें दिया है बाबू इसकी तिर्यक ऊंचाई 10 सेंटीमीटर, तो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। सिंपल है, इसका डी दिया है, आप आर निकाल लोगे, इसकी एल भी दिया है तिर्यक ऊंचाई, तो सी एस ए निकाल लोगे, कितना आसान है। चलो लिखो, एक चित्र बनाओ। चित्र मैंने पीछे साइड बना दिया, बहुत ही प्यार से देखिए ध्यान से। ये एक शंकु है, कौन है, इसमें यल दिया है और ये आपका, अगर हमने बेस को ए बी मान लिया इसका, सॉरी आधार का व्यास, तो ए बी की जो लंबाई है 10.5 सेंटीमीटर है। ठीक है, क्वेश्चन के सोल्यूशन पे चलते हैं। एक शंकु यानी जो कौन होता है उसका जो सी एस ए होता है, पृष्ठ सरफेस एरिया, वो आप लोग बहुत पहले पढ़ चुके हो, है ना बाबुआ, पढ़े हो ना। यहाँ पे इधर साइड में हल लिखो, हल में लिखो दिया है। ये फिगर आप उधर बनाना जहां हल करना, चूंकि हमारे में जगह कम है इसलिए मैंने पहले इधर फिगर बनाया, इधर हल कर रहे हैं। आप लोग पहले चित्र बनाना फिर उसके नीचे हल करना, ठीक है। तो दिया हमें क्या दिया बाबू, आपको यल दिया है 10 सेंटीमीटर, आपका डी दिया है 10.5 सेंटीमीटर, सो आप कह सकते हो R equal ten point five upon two, यानी आपको आर भी दिया है क्योंकि डी का आधा होता है। लिख दीजिए शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर पाई आर एल, या फिर शॉर्टकट में लिखिए C S A equal pi R L. क्या इसमें सी एस ए भी दिया था? नहीं दिया था, ठीक है। तो ये twenty two upon seven into R का मान ten point five upon two into L का मान 10। देखो बाबू इनको आप हल कर सकते हो ना, सिंपल है कि नहीं, बोलो।
कर सकते हो ना? देखो इनको दो से काट दो, ये ग्यारह आएगा, सात से काट दो, सात एक कम सात और सात पचे पैंतीस, क्योंकि पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, टेन पॉइंट फाइव। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। डेढ़ का गुणा दस में करोगे पंद्रह हो जाएगा, और ग्यारह का गुणा पंद्रह में करोगे तो पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह एकम पंद्रह, एक सोलह, एक सौ पैंतीस पैंसठ सेंटीमीटर का स्क्वायर। किसी को कोई डाउट नहीं? नोट करिए जल्दी से, स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं आगे बढ़ता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन आपका डन हो चुका है, बहुत जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ आगे बढ़ते हैं, बहुत जल्दी देखिएगा और प्यार से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाइए, जल्दी करिए। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए। आपकी मैं ये क्वेश्चन इंग्लिश में भी पढ़ूंगा, पहला क्वेश्चन मैं भूल गया, इंग्लिश में नहीं पढ़ा था, हिंदी में आप देख लीजिए, इंग्लिश में मैं बता देता हूँ। पहले एक बार हिंदी में पढ़ लो। कह रहा है एक शंकु का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। एक कौन दिया उसका total C S A curve surface area find करनी है, जिसकी यल दिया गया ट्वेल्व मीटर और व्यास, आधार का व्यास चौबीस मीटर है, यानी जो उसका बेस है नीचे वाला पार्ट वो कितना है, चौबीस है, ट्वेंटी फोर है। आ, कौन सा, अगर हम बात करें तो अगर ये आधार का व्यास है ए बी तो ये ट्वेंटी फोर मीटर है, समझ रहे हो। और क्या दिया है इसमें, यल दिया बाबू इक्कीस मीटर, याद रखना। कह रहा है कि उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल सी एस ए फाइंड कीजिए, इंग्लिश में सुन लीजिए। कह रहा find the total surface area of a cone, find the total surface area of a cone if its silent sorry if its slant height is 21 meter and diameter of its base is 24 meter. Slant height मतलब तिर्यक ऊंचाई बोलते हैं, जो ऐसे तिरछी वाली होती है। ओके, इनको हल करना बहुत आसान है। लिखो, दिया है पहले गिवन, नीचे ही लिखते हैं चित्र के, ठीक है, याद रखना। दिया है given L equal twenty one metre. देखो बाबू यहाँ पर आपका ये व्यास भी दिया है डी ट्वेंटी फोर मीटर, यहाँ से आर निकालोगे, आर जो होता है डी का आधा होता है, मतलब ट्वेल्व मीटर। एनी डाउट? नहीं ना। अब फार्मूला लगा दोगे, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है T S A total surface area. आगे लिखो, शंकु का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, शंकु का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, इंग्लिश वाले लिखेंगे total surface area T S A equal, मैं बोल रहा हूं लिखूंगा नहीं सब कुछ, लिख लो। सूत्र लगा दो पाई आर, और क्या होता है आई आर इंटू एल ना, नहीं R plus L, R plus L, यानी वृत्त का क्षेत्रफल एक होता है, वो साइलेंट वाली जो ऊंचाई होती है उसको भी ले लेते हैं एक प्रकार। अगर इसे एक वृत्त मान लिया नी, नीचे तो वृत्त का क्षेत्रफल और ऊपर एल। पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान अभी अभी यहाँ कहीं से निकला हुआ है बारह है, तो ये बारह प्लस ये इक्कीस है, फाइनल में इक्कीस बटा सात गुणा बारह गुणा ये तैंतीस। देखो बाबू ये सात बटा इक्कीस थोड़ी है, ये बाईस था ना ऊपर, ये कटेगा का किसी से? देखो काट पीट के कटेगा क्या? बाईस बटा सात गुणे बारह गुणे तैंतीस, ये कहीं नहीं कटेगा, आप काट के देख लो। इनका गुणा करो दो सौ चौंसठ आएगा। किसका भाई? बारह दूना चौबीस का चार हासिल आया आ, दो, और बारह दूना चौबीस दो छब्बीस। क्वेश्चन हटा दीजिए तो आपको अच्छा दिखेगा, स्क्रीन से क्वेश्चन हटाइए। तो बारह दूना चौबीस के चार, बारह दूना चौबीस दो छब्बीस बटा सात गुणा तैंतीस, हाँ बटा क्या होगा एक। इनका गुणा करोगे आप, गुणा करके सात से भाग दोगे बारह सौ चौवालीस दशमलव समथिंग आएगा, बारह सौ चौवालीस दशमलव पाँच जीरो सात मीटर स्क्वायर। किसी को कोई डाउट है? नहीं ना? आप इसे कर सकते हो भैया, इसे कर सकते हो बाबू। ये दो सौ चौंसठ बटा सात गुणा ये तैंतीस यही बन रहा है, इसे आप आराम से हल करके ये ला सकते हो। हम्म, एनी डाउट किसी को नहीं ना? इसके बाद ये है, याद रखना, इसके बाद ये फाइनल आंसर है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं सामने से हट गया हूँ, जल्दी करिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, बहुत जल्दी देर ना करते हुए फटाफट। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए ध्यान से और पूरा एंड तक देखिएगा। देखो भैया बहुत ही प्यार से देखना, देखना मगर प्यार से। हम्म, ये भी कौन पर आधारित है, क्या ये कौन पर आधारित है? क्या कह रहा है? कह रहा है एक शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल का मतलब होता है कर्व सरफेस एरिया। एक कौन दिया है, कौन का फिगर ये बना है, इसका सी एस ए दिया है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल 308 मीटर सेंटीमीटर स्क्वायर, और इसकी जो स्लेंट हाइट है यानी एल वो 14 सेंटीमीटर दी है। तो ज्ञात कीजिए आधार की त्रिज्या, मतलब नीचे वाला जो पार्ट है आर, इसको ज्ञात करना है। एल आपको दिया है बेटा, ये 14 दिया है बबुआ, 14 सेंटीमीटर। आप इसका सोल्यूशन करोगे, लिखोगे दिया है, इंग्लिश में लिखेंगे गिवन, गिवन 14 सेंटीमीटर एंड और का दिया भैया सी एस ए 308 सेंटीमीटर, ठीक है। और का दिया है बोलो, और का दिया है? देखो ये इतना हो गया, इसमें कुछ नहीं दिया और हम सूत्र लगाएंगे, यहाँ नीचे जगह कम है, ऊपर हल करेंगे, ठीक है। तो लिखो सी एस ए, यहाँ पे लिखो चूंकि सी एस ए बराबर होता है पाई आर एल, किसका सी एस ए? शंकु का, है ना। शंकु का सी एस ए कितना होता है? पाई आर एल होता है।
चलो यहाँ के बाद हम ऊपर हल करेंगे। देखो बाबू सी एस ए तीन सौ आठ दिया है आपके क्वेश्चन में कहा था। पाई का मान रखोगे बाईस बटा सात, आर मतलब रेडियस, रेडियस हमें फाइंड करना है जो कि हमें नहीं दिया है। यल का मान फोर्टीन दिया है, काट दो सात दूना चौदह, तीन सौ आठ बराबर बाईस का दो में गुणा करोगे तो चौवालीस हो जाएगा गुणा आर, तो तीन सौ आठ बटा चौवालीस हो जाएगा बाबू ये आर, इसको काटोगे चौवालीस सत्ते। एक मिनट में क्वेश्चन हटा दे रहा हूँ, बिल्कुल आप परेशान नहीं होने का भाई। चलो चौवालीस सत्ते होता है ये तीन सौ आठ, यानी ये इतना आ जाएगा। इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं आर इक्वल सात सेंटीमीटर, ये आपकी हो गई रेडियस। एनी डाउट किसी को? नहीं ना? तो क्वेश्चन तीसरा हो गया, इसका मैं इंग्लिश में पढ़ देता हूँ। जो बच्चे इंग्लिश नहीं जान रहे थे क्वेश्चन का सुन ले ध्यान से, मैं भूल जाता हूँ इंग्लिश में अक्सर, सुन लो फिर ध्यान से। थर्ड वाले का इंग्लिश क्या है भाई? लिख रहा था कि covered surface area of a cone is 308 centimetre, covered sorry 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 covered नहीं है, curved, curved surface area of a cone is 308 metre centimetre square and its slant height is 14 centimetre. Find the radius of the base and दूसरा total surface area of the cone. ये तो पहला पार्ट हो गया, इसमें दो पार्ट था बेटा, ठीक है बबुआ, यहाँ पर दो पार्ट था, यहाँ पे आप लिखोगे वन नंबर पार्ट, हाँ समझ रहे हो। चलो लिखो सेकंड पार्ट लिखो, इसका सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में देखो बच्चों पूछा है total surface of area, total surface of area, एक बार स्क्रीन पे देख लो क्वेश्चन में कह रहा था शंकु का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। नीचे देखो सेकंड पार्ट में लिखा है ना, तो टोटल सरफेस एरिया क्या होगा बताओ, लिखो टी एस ए यानी कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर आपका जो पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो और प्लस बेस यानी आधार का क्षेत्रफल ये हो जाएगा। हम लिखेंगे सी एस ए प्लस आधार का क्षेत्रफल, इंग्लिश में लिख लेंगे एरिया ऑफ सर्कल या फिर ऐसे एरिया ऑफ बेस, ठीक है, एरिया ऑफ बेस यानी सी एस ए निकाल लेंगे पूरे का और इसका एरिया निकाल लेंगे बेस का। बेस में क्या एक वृत्त है, तो सी एस ए अभी निकाला था बाबू, आया था कितना आया था भैया, हम्म तीन सौ आठ आया था क्या? हाँ सी एस ए अभी तीन सौ आठ आया था, लेकिन पहले हम इसका सूत्र लगा देंगे। सी एस ए का सूत्र पाई आर एल होता है क्या? रख के देखो और बताओ मुझे। भाई यही तो रखा गया था। और फिर प्लस आधार, आधार यानी वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर का स्क्वायर, ओके, ये हो जाएगा बाईस बटा सात गुणा आर. आर यहाँ से अगर देखो तो कुछ दिया था क्या?
आर का मान तो अभी हमने फाइंड किया था, सेवन आया था ना चाचा लोग, तो आर का मान सेवन लिख दो, इंटू एल, एल का मान फोर्टीन दिया ही है, प्लस बाईस बटा सात इंटू सेवन इंटू सेवन, सात से काटो, ये सात से खत्म, नीचे सब कट गया, कुछ नहीं बचा। चौदह दूना अट्ठाईस, हासिल आया दो, चौदह दूना अट्ठाईस, दो तीस, कितना आ गया तीन सौ आठ ना। ये फोर्टीन का इसमें मल्टीपल हो गया, ये सात का इसमें करोगे तो एक सौ चौवन आएगा, सात दूना चौदह चार, चार दूना चौदह एक पंद्रह, इनको जोड़ के देखो आप चार सौ बासठ आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, समझो स्क्वायर आएगा कि क्यूब आएगा? स्क्वायर आएगा, क्योंकि इसका क्या निकाला जा रहा है, क्षेत्रफल निकाला जा रहा है। अगर आयतन वगैरह निकलता तो फिर अलग बात होती। ठीक है, क्वेश्चन को इंग्लिश में सुन लीजिए, वैसे तो मैं शायद पढ़ा था इंग्लिश में ना। ठीक है, फिलहाल आपका ये क्वेश्चन भी खत्म हो गया, तीसरा भी। अगर किसी को कोई डाउट है तो बोलो। हो सकता है अभी मैं कपड़ा भी चेंज करके आ जाऊँ, क्योंकि बहुत गर्मी लगती है, पसीना हो जाता है, तो बीच बीच में कपड़े चेंज कर देता हूँ। तो कुछ लोग कहते हैं तो क्लास लाइव नहीं है, ये तो ऑनलाइन नहीं है, ये तो कपड़ा बदल रहे हैं, ऐसा है वैसा है। यार जब एक एक घंटे के दो दो घंटे क्लास चलती है ना, बड़ी गर्मी होती है, यहाँ पे कुछ करना पड़ता है इधर उधर। हम्म, वैसे भी एक ही कपड़े में मज़ा नहीं आता ज़्यादा देर तक। तो फिलहाल आज की इस क्लास में इतना ही। pvrstudy की तरफ से आपके लिए एक बड़ी इंपॉर्टेंट नोटिस है, उसे आप दिल लगा के ध्यान से देखिएगा कि आने वाली पच्चीस तारीख से, आपकी आगामी पच्चीस तारीख से आपकी सभी नाइन्थ और टेंथ की क्लासों pvrstudy चैनल नंबर तीन पर चलेगी। ठीक है, इसे आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिए और स्टेटस वगैरह लगा दीजिए स्क्रीनशॉट लेकर के, जिससे हर कोई पढ़ सके। PVRstudy 3.0 चैनल पर नाइन्थ और टेंथ की मैथ इसी समय पर, जिस समय इस चैनल पर चलती है उसी समय पर अगले चैनल पर चलेगी। ठीक है, समय वही रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।